मैं परिया ग्राम निगरनी पोस्टो की देशन बनावर से मेरे हम पर आज माहिकों का नौंग तेज मेरे इसमे की देशन के लिए मैं 200 ग्राम साफ पाउडर यूपियल का 200 ग्राम भी किसान का सुप्रोज मैं 200 ग्राम पानी में डाल के इस प्रकार से यह तरीके से टेंच करवा रहा हूं ठीक है विया यह देखो आप यह लगबग मेरे इसाब से 70-80 ml पानी लगबग एक पोदे में जा रहा है ठीक है भाई साम यह देख किस बड़ा में को बताईए भाई नमस्कार बहुत बढ़िया काम के आपने कोई साभी प्लांटेशन अगर हम कर रहे हैं वहां पर उसको लगाते समय अगर बड़ा पोदा है तो कीचड बना के लगाना है जैसा केला है पपीता है या आम जाम नी सकते हैं जो वाई सेनोमेटा कंटेन आता है उसमें मीर्च टमाटर खीरा इस टाइप का कुछ अगर हम लगा रहे हैं पोद तो आपने एकदम परफेक्ट डिसीजन लिया है क्योंकि एक एकड़ में दस जार पोद लगते तो कीचड बना के लगाने में समय भी लगेगा और चोटे-चोटे से क्लश्टर बनेंगे कीचड के उसकी बजाए आप जो ड्रेंचिंग कर रहे हो एकदम परफेक्ट है बहुत अच्छा रिजल्ट आना है इसमें मिर्च में और आप आगे फिडबेक देते रहिएगा कि सुक्रोस का वाईसेनोमेटा का उप्योग करने से मि ग्रहित रहे इस तरह से प्लांटेशन जिस दिन हो रहा है उसी दिन अगर हमने जिस भी पोधे को ड्रेंच किया या कीचड में लगाया तो बहुत अच्छा रिजल्ट आना है सो में से सो पोधे बचेंगे डेमेज पन नहीं आएगा विकरती नहीं आएगी थेंक्यू मैं रामकिशान